चलो गाइस, अब कुछ पहले पॉइंट समझ लीजिए, हाँ, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अभी। देखो, quarterly return and monthly payment. तो क्वार्टरली रिटर्न हम लोगों ने देख लिया अभी, राइट। अब पेमेंट के बारे में चलते, मंथली पेमेंट, दोनों को अलग-अलग करो, एक में मत करना, क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट। अब ये स्कीम में दोनों जो रिटर्न है, मतलब जीएसटीआर 1 भी हमें क्वार्टरली भरना है और जीएसटीआर 3B भी हमें क्वार्टरली भरना है, बट हमें पेमेंट जो है ये मंथली करना है, मंथली पेमेंट। अब ये मंथली पेमेंट्स के डेट्स क्या है, है ना, ये भी तो देखना पड़ेगा मंथली, क्योंकि जीएसटीआर 3B अगर मंथली है तो हमें मालूम है कि 20 अक्टूबर को, ज-, जैसा सितंबर मंथ है तो 20 अक्टूबर को, अप्रैल मंथ है तो 20 मई को पेमेंट करना पड़ता है। बट यहां तो 3B भी क्वार्टरली है, है ना, कंफ्यूज मत होना, यहां पे 3B भी क्वार्टरली है, तो फिर पेमेंट मंथली कैसे? तो देखो जैसे एग्जाम्पल ये अप्रैल, मई और जून, ये क्वार्टर है आपका, बराबर। तो ये पेमेंट मंथली कौन-कौन से डेट में करना है भाई? अब हमने क्यूआरएमपी ऑप्ट किया और हमारा क्यूआरएमपी में जीएसटीआर 3B, देखो ध्यान दो, जीएसटीआर 1 जो है वो जीएसटीआर 1 जाने वाला है थर्टींथ जुलाई को, बराबर, और जीएसटीआर 3B जाने वाला है हमारा 22 या 24 जुलाई को, अरे बराबर। तो ये तो क्वार्टर खत्म होने के बाद दो रिटर्न्स जाएंगे, बट व्हाट अबाउट अप्रैल और मई का पेमेंट? जून का पेमेंट तो इसके साथ कर देंगे, ये 3B के साथ कर देंगे अपन, अरे बराबर। लेकिन अप्रैल और मई के पेमेंट का क्या? मंथली पेमेंट बोला है ना, अरे समझे। और एक एग्जांपल लेंगे तो मंथली पेमेंट के केस में उन्होंने क्या बोला कि अप्रैल मंथ का है तो आपको ये 25 मई तक पेमेंट करना पड़ेगा, और मई मंथ का है तो ये 25 जून तक आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अरे समझे आप, अरे समझे। तो ये हो गया मंथली पेमेंट। जून महीने का पेमेंट तो आप ये जीएसटीआर 3B के साथ ही कर डालोगे, तो उसके लिए अलग से 25 तारीख नहीं है फिर, राइट। ये जीएसटीआर 3B जब भरोगे तो उसके साथ ही करो। लेकिन प्रॉब्लम पहले दो मंथ्स का है तो नेक्स्ट मंथ के ट्वेंटी फिफ्थ डे तक पेमेंट करना कठिन नहीं है गाइस, बहुत सिंपल है। अब इसको कठिन बोलेंगे तो आप मुश्किल हो जाए, इतना तो ध्यान में रखना पड़ेगा यार। अरे बराबर, कोई टेंशन नहीं लेना, बहुत सिंपल है। एक दो बार पढ़ेंगे तो, अरे एबीसीडी भी जब पहली बार पढ़ी थी वो भी डिफिकल्ट लगी थी, ये तो GST के रिटर्न्स के पेमेंट्स है। अरे बराबर, चलो तो 25 day of the next month, और ये पेमेंट करना है आपको पीएमटी 06 चलान से।
PMT 06, राइट। अब ध्यान से सुनना, नेक्स्ट एक एग्जांपल और एक एग्जांपल लेके चलो देखो, अक्टूबर नवंबर दिसंबर क्वार्टर, राइट। तो ये क्यूआरएमपी में अपन, तो बताओ इसका जीएसटीआर 1 का क्या ड्यू डेट होगा? यस, थर्टीन्थ ऑफ जनवरी, बिल्कुल बराबर। और इसका जीएसटीआर 3B का क्या डेट होगा? जीएसटीआर 3B अगेन 22 या 24 डिपेंडिंग अपॉन द स्टेट्स जनवरी। तो ये दिसंबर महीने का पेमेंट तो इसके साथ चल जाएगा जीएसटीआर 3B के साथ। अक्टूबर का पेमेंट और नवंबर का पेमेंट मंथली करना पड़ेगा, तो अक्टूबर का क्या आएगा 25 नवंबर और नवंबर का आएगा 25 दिसंबर, एज सिंपल एज दैट। बोलो कुछ कठिन है तो बताओ। अरे आया ध्यान में? ऐसे पेमेंट्स रहेंगे। और ये पेमेंट कौन से फॉर्म में जाएंगे अगेन? PMT 06, PMT 06। और ये जो भी पेमेंट होते हैं गाइस, ये होते हैं कैश लेजर में। जो आपका इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर है उसमें ये पेमेंट हो जाए। ओके डन। ये भी पेमेंट कहां जाएगा? कैश लेजर। कैश लेजर में आपको पेमेंट करके रखना पड़ेगा। जो कैश और क्रेडिट लेजर है ना, उसमें से कैश लेजर में आपको ये पेमेंट करना। ये पॉइंट समझ में आ गया? अब पढ़ते देखो, A registered person under QRMP scheme would be required to pay the tax due in each of the first 2 months of the quarter by depositing the due amount in form GST PMT 06, है ना, पहले 2 मंथ का, तीसरे मंथ का तो 3B के साथ जाएगा। By 25th day of the month succeeding the month, पहले ही बता दिया, नेक्स्ट मंथ के 25th डे। While generating the challan, the taxpayer should select the monthly payment for quarterly taxpayer. जब आप चलान सिलेक्ट करोगे तो मंथली पेमेंट डालना है। As a reason of generating challan, the said person can use the following two options below for the monthly payment of the first 2 months. अब जब आप मंथली पेमेंट करेंगे तो गवर्नमेंट ने आपको दो ऑप्शंस दिए वहां, ओके एक सेकंड ना, हाँ तो देखो गवर्नमेंट ने आपको दो ऑप्शंस दिए गए मंथली पेमेंट के लिए, टू ऑप्शंस आ गए। पहला है फिक्स्ड सम मेथड, पहला है फिक्स्ड सम मेथड और दूसरा है सेल्फ असेसमेंट मेथड। ओके, तो ये दो ऑप्शंस क्या है, अलग-अलग दो ऑप्शंस आपको दिए, ये कैसे है ये अपन देखते हैं। ओके, पहले पढ़ लेते फिर एग्जाम्पल से उसको समझते। ओके, बहुत सिंपल है गाइस। तो अब ये जो मंथली पेमेंट करना है, पहले तो हमें समझ में आ गया। तो पहले दो मंथ का क्वार्टर, क्वार्टरली रिटर्न है, मंथली पेमेंट है, तो क्वार्टर के पहले जो दो मंथ्स है उसका पेमेंट कब करना है आपको? 25 तारीख ऑफ द नेक्स्ट मंथ करना है। पीएमटी 06 में करना है, वो पैसा कैश लेजर में आपका चले जाएगा, बराबर। अब ये दो मेथड कौन कौन से, एक तो फिक्स सम मेथड और दूसरा सेल्फ असेसमेंट मेथड। तो देखो fix sum method, a facility is being made available on a portal for generating prefilled challan in form PMT 06 for the amount equal to 35% of the tax paid in a cash in preceding quarter where the return was furnished quarterly or equal to, equal to, या आप लिख सकते हो ब्रैकेट में 100%, equal to the tax paid in cash in preceding quarter where the return was furnished monthly. For easy understanding कुछ सम्स दिए, लेकिन पहले अपन समझ लेते। ओके, देखो क्या कहने का मतलब। अब मान के चलो कि आपका ये क्वार्टर है जिसमें आप क्यूआरएमपी में आए जनवरी टू मार्च, इसमें आपने क्यूआरएमपी को ऑप्ट किया, बराबर, क्यूआरएमपी स्कीम आपने ऑप्ट किया। अब ये क्यूआरएमपी तो अभी ऑप्ट किया, लेकिन लास्ट क्वार्टर में भी आप क्वार्टरली रिटर्न फाइल करते थे, क्यूआरएमपी में नहीं थे, नॉर्मल क्वार्टरली रिटर्न फाइल करते। तो ये था let's say October to December. Okay, अब गवर्नमेंट क्या बोलता है कि आप देखो कि ये पूरे क्वार्टर में आपने कितना पेमेंट, कितना GST का पेमेंट कैश लेजर से किया है, कैश से किया है, कैश लेजर से कितना पेमेंट आपने किया, राइट। और अग, जितना भी आपने पेमेंट किया होगा, लेट्स से ये पेमेंट है हंड्रेड रुपीज का, हंड्रेड रुपीज का पेमेंट है, तो अगले क्वार्टर के पहले दो महीने मतलब जनवरी और फेब, जनवरी और फेब मंथ में क्या करो आप, ये जितना कैश लेजर, क्रेडिट नहीं, टोटल पेमेंट क्या मान के चलो आपने 250 का, लेकिन उसमें से 150 आपने क्रेडिट लेजर से किया, आईटीसी से किया, तो हमें सिर्फ कैश लेजर वाला पेमेंट देखना है 100 रुपए जो हम देख रहे हैं। तो करंट क्वार्टर में आप क्या करो, जनवरी महीने का कब पेमेंट करोगे, 25 फरवरी को, 25 फरवरी को, तो 25 फरवरी का इसका 35% मतलब 100 का 35% पे करो, 35 रुपीज। ये कब पे करेंगे, 25 फेब को। और फरवरी महीने का पेमेंट, ये फरवरी महीने का जब आप मार्च 25 को करेंगे, 25 मार्च को, ये भी कितना करेंगे आप, 100 का 35%, मतलब लास्ट क्वार्टर का ध्यान दो, लास्ट क्वार्टर का देखना है आपको कि आपने कितना कैश लेजर से पेमेंट किया लास्ट क्वार्टर में, उसका 35% आपको पहले महीने में करना है, मतलब जनवरी का 25 फरवरी तक और 25 फरवरी, अ, फरवरी महीने का 25 मार्च तक, 35, 35%। और फिर मार्च महीने में आपका पूरा क्वार्टर खत्म हो जाएगा, तो आपको ओवरऑल क्वार्टर की कितनी लायबिलिटी है वो निकालना है। तो ओवरऑल क्वार्टर की लायबिलिटी आई मान के चलो अब 120 रुपए, तो 120 में से ये 70 रुपए माइनस करना है आपको और बचे हुए 50 रुपए फिर आपको कब भरना है, 22 और 24 ऑफ अप्रैल को भरना है, जब आप जीएसटीआर 3B भरेंगे। अरे समझा क्या, ये, ये जीएसटीआर 3B कब जाएगा, 22 या 24 अप्रैल को जाएगा। तो आपका तब तक पूरा क्वार्टर का, मार्च महीने के क्वार्टर की लायबिलिटी निकल गई। कितनी निकल गई, मार्च एंडिंग क्वार्टर की आपकी लायबिलिटी निकल गई 120 रुपए। तो 120 में से 70 रुपए, 35, 35% तो आप पहले ही पे कर चुके, तो बचा हुआ 50 रुपए आप जीएसटीआर 3B के थ्रू पे करेंगे। अरे समझे, तो आपको simple, this is fix sum method, 35% उन्होंने फिक्स कर दिया है कि पहले महीने में 35% पे करो, दूसरे महीने में 35% पे करो, और बची हुई लायबिलिटी फिर आप एक्चुअल में कैलकुलेट कर लीजिएगा। अरे समझे, तो फिर फॉर फर्स्ट 2 मंथ्स, इसलिए वहां पे देखो क्या लिखता है वो, A facility is being available on a common portal for generating pre-filled challan GST PMT 06 for the amount equal to 35% of the tax paid in cash of the preceding quarter. Preceding quarter का 35% where the return is for, uh, 35% of the tax paid preceding quarter where the return is for was furnished quarterly or equal to, equal to बाद में देखेंगे ये पॉइंट। तो ये प्रीसीडिंग क्वार्टर का जितना कैश, कैश लेजर से आपने पे किया उसका 35%, 35% और फिर बचा हुआ आपको पूरा एक साथ पे कर देना है थर्ड मंथ खत्म होने के बाद क्वार्टर। अरे समझे, ये हो गया पहला पॉइंट। अगर अच्छा इसका एग्जांपल देख लेते, देखो in case the last return filed on quarterly basis, मतलब जो हमने ये देखा कि आपका क्वार्टरली लास्ट मंथ में लास्ट, uh, टैक्स पीरियड आपका क्वार्टरली होता था, तो देखो tax paid in cash in last quarter January to March, यहां पे अप्रैल टू अप्रैल और मई लिया मैंने, यहां पे ये 2 मंथ लिए, उन्होंने कौन से 2 मंथ लिए हैं, अप्रैल और मई, मतलब उन्होंने last quarter January to March consider किया, राइट। देखो last quarter January to March consider, तो उस क्वार्टर में सीजीएसटी 100 रुपए का, एसजीएसटी 100 रुपए का, आईजीएसटी 500 का और सेस पे किया था 50 का। तो आप क्या करो, अप्रैल और मई में देखो tax required to be paid in each लिखा है, ईच हाँ, दोनों मिला के नहीं, मतलब अप्रैल में भी आपको 35, 35, 500 का 35% और 50 का 35% इतना पे किया, ये अप्रैल में, और मई में भी सेम, मई में भी सेम इतना इतना पे करना है।
अरे समझे बात को, अरे समझे? यस। ये हो गया। अगर आपने रिटर्न जो है वो लास्ट, मतलब आप करंट क्यूआरएमपी में तो लास्ट क्वार्टर आपका रिटर्न जो था वो क्वार्टरली था, लास्ट जो रिटर्न था क्वार्टरली। अब मान के चलो कि लास्ट रिटर्न आपका मंथली था, है ना, मतलब आप क्यूआरएमपी में कौन से महीने में, जनवरी टू मार्च में आना चाह रहे हैं आप क्यूआरएमपी में, जनवरी टू मार्च में, बट इससे पहले आपका मंथली रिटर्न था, मंथली। तो मंथली मतलब जनवरी के पहला मंथ कौन सा है, दिसंबर मंथ है, दिसंबर मंथ। तो दिसंबर मंथ में जितना आपने कैश लेजर से पे किया होगा, जितना आपने कैश, देखो यहां पे क्या लिखा है, जितना आपने कैश लेजर से पे किया होगा दिसंबर मंथ में, उतना ही अमाउंट, उतना ही अमाउंट आपको जनवरी में भी पे कर, जैसे मान के चलो दिसंबर मंथ में आपने पे किया कैश लेजर से चालीस रुपए, फोर्टी रुपीज पे किया, तो जनवरी में भी आपको चालीस रुपए पे करना पड़ेगा, मतलब पच्चीस फरवरी को। और फरवरी महीने का जब पच्चीस मार्च को पे करेंगे उस समय भी आपको चालीस रुपए पे करना पड़ेगा। तो देखो वहां पे क्या लिखता है, अगर आपका क्वार्टरली आए और इक्वल टू मतलब hundred percent of the tax paid in cash in preceding quarter where the return was furnished monthly. अगर आपका लास्ट रिटर्न मंथली है तो ये क्वार्टर के पहले दो मंथ में आपको हंड्रेड परसेंट अमाउंट पे करना है, हंड्रेड परसेंट अमाउंट पे। अरे समझे? तो देखो वहां पे एग्जांपल से समझेंगे। In case the last return filed monthly, अगर लास्ट रिटर्न मंथली आपका देखो तो मार्च महीने में आपने सीजीएसटी इतना पे किया, एसजीएसटी इतना, आईजीएसटी इतना और सेस कुछ नहीं पे किया, तो अप्रैल महीने में आपको पचास पचास अस्सी और मई महीने में भी आपको पचास पचास अस्सी रुपए पे करना। अरे समझे, आपके दिमाग में जो क्वेश्चन है वो दबा के रखो, मुझे मालूम है आपके दिमाग में क्या क्वेश्चन है। ओके, आप अभी दो मिनट के लिए शांत रहो, बस इतना समझ में आया आपके। तो अगर आप क्यूआरएमपी में ये क्वार्टर में गए हो तो लास्ट, अगर आप लास्ट क्वार्टर देखो, लास्ट क्वार्टरली आपने रिटर्न फाइल किया तो पैंतीस परसेंट पहला महीना, पैंतीस परसेंट दूसरा और फिर बाकी कैलकुलेशन करके। और अगर आपका लास्ट मंथ, लास्ट रिटर्न आपका मंथली है तो जितना वो मंथ में कैश लेजर से, क्रेडिट नहीं, कैश लेजर से जितना पे किया उतना ही करंट क्वार्टर के पहले मंथ में, दूसरे मंथ में आपको पे करना पड़ेगा। अरे बराबर। अब आपके दिमाग में सवाल है कि सर मैंने अगर इसी महीने में बिजनेस चालू किया, मतलब जनवरी टू मार्च में बिजनेस चालू किया और मैं पहले ही क्यूआरएमपी में आ गया, मतलब लास्ट मंथ में मैंने रिटर्न ही फाइल नहीं किया या लास्ट क्वार्टर में भी मैंने रिटर्न नहीं फाइल किया क्योंकि मैं अभी से बिजनेस चालू कर रहा हूं, है ना, ये दिमाग में सवाल है आपके। तो ध्यान दो बेटा, ये स्कीम में फिर आप आ ही नहीं सकते।
क्योंकि आप क्या बोलेंगे कि दिसंबर महीने में तो मैंने रिटर्न ही फाइल नहीं किया, तो मेरा कैश लेजर से पे कितना था, जीरो, तो ये पहले महीने में भी जीरो पे करता, दूसरे महीने में भी जीरो। गवर्नमेंट ने बोला ऐसा नहीं चलेगा, आप आ ही नहीं सकते स्कीम में। तो देखो क्या बोलते हैं, monthly tax payment through this method would not be available to those registered person who have not furnished the return for complete tax period of the preceding such a month. मतलब क्या हो सकता है कि आपने ये जो दिसंबर मंथ है, ये दिसंबर मंथ में आपने 15 दिसंबर से आपने रजिस्ट्रेशन लिया और ये 31 दिसंबर तक आप नॉर्मल स्कीम में थे और जनवरी से क्यूआरएमपी में आए, तो भी आप ये स्कीम में नहीं आ सकते, तो भी आप ये स्कीम में नहीं आ सकते, क्योंकि आपका ये करेक्ट फिगर नहीं निकलेगा ना। पूरे मंथ अगर आप पिछले मंथ में रजिस्टर्ड हो तो ही आप क्यूआरएमपी में, अ, क्यूआरएमपी के फ-, फिक्स सम मेथड में आ सकते हो। क्यूआरएमपी में तो आ सकते हो, फिक्स सम मेथड में नहीं आ सकते। अरे समझे? तो देखो, a complete tax period means in which the person is registered for the first day of the tax period till the last day of the tax period. इसी को कंप्लीट फर्स्ट डे से लास्ट डे तक अगर हुआ तो ही आप ये फिक्स सम मेथड यूज कर सकते हो, अदरवाइज आप ये फिक्स सम मेथड में नहीं आ पाएंगे। अरे समझे? और लास्ट पूरे क्वार्टर में अगर आप नहीं है, मतलब अक्टूबर, 1 अक्टूबर से 31 दिसंबर, तो भी आप इधर नहीं आ पाओ। अरे समझे? Further, while making the deposit to the electronic cash ledger form GST PMT 06, such a registered person may take into account the balance already available in electronic cash ledger. मतलब क्या कि मान के चलो अब आपको कितना पे करना है, यहां पे आपको 50 रुपए पे करना है, है ना, कैश लेजर में अप्रैल महीने, बट आपके कैश लेजर में ऑलरेडी 70 रुपए पड़ा हुआ है, 70 रुपीज पड़ा हुआ है, तो ठीक है आप बैलेंस अमाउंट कर सकते हो, राइट। 50 रुपए करना है और 70 रुपीज आपके पास ऑलरेडी पड़ा है, तो आपको कोई पे करने की जरूरत नहीं। आपके कैश लेजर में 30 रुपए पड़ा हुआ है, आपको 50 करना है तो सिर्फ 20 ही करो। तो वहां पे वही बोला, देखो balance already available in electronic cash ledger, वो आप यूज कर सकते हो। अरे समझे? सिंपल। बोलो कोई डाउट है तो पूछ, एक बार वापस गो थ्रू करो, लॉ के साथ पढ़ो, कंसेप्चुअली पढ़ेंगे तो बहुत मजा आता है, तभी तो टाइम लगता है अपने को, कॉन्सेप्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये हो गया आपका फिक्स सम मेथड। एक बार और रिवाइज कर देता हूं फिक्स सम मेथड को। आप क्या करेंगे, लास्ट ये इस क्वार्टर में आप क्यूआरएमपी में है, तो पहले तो आप देखेंगे कि आप लास्ट जो आपने रिटर्न भरा वो क्वार्टरली था या फिर मंथली था। अगर क्वार्टरली था तो फिर पूरे क्वार्टर में आपने जितना कैश लेजर से पेमेंट किया उसका 35% पहले महीने में, 35% दूसरे महीने। और अगर आपका मंथली था लास्ट मंथ में, तो जितना आपने कैश लेजर से पे किया 100% पहले महीने में, 100% दूसरे महीने में। और फिर क्वार्टर खत्म हो गया आपका पूरा क्यूआरएमपी का, फिर आप आपकी टोटल लायबिलिटी निकालेंगे, टोटल लायबिलिटी में से जितना पहले पे किया उतना माइनस कर, ओके।
दूसरा सेल्फ असेसमेंट मेथड, ये बिल्कुल सिंपल। सेल्फ असेसमेंट मतलब क्या, आप आपका उस पर्टिकुलर मंथ का, जैसे आप क्यूआरएमपी में आए हो, राइट, क्यूआरएमपी में हो, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये ये क्वार्टर में क्यूआरएमपी में, तो जनवरी मंथ में आप क्या करो, आपके आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी देखो, उसमें से आपका क्रेडिट जितना आईटीसी है उतना माइनस करो और बचा हुआ पे करो, सिंपल। तो that is self assessment method. The said person in any case can pay the tax due by considering the tax liability on inward and outward supply. आपका आउटवर्ड पे कितना है उसमें से इनवर्ड माइनस कर दो। Input tax credit available in form GST PMT 06. In other word, to facilitate the assert, uh, ascertainment of ITC available in the month, auto drafted input tax credit statement has been made available in the form GSTR 2B for everyone. GSTR 2B आपका देखो, GSTR 2B में जितना क्रेडिट है आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में से उतना, मतलब जो नॉर्मली करते हैं वैसे करो, that is self assessment method, right. और पहला देखा हमने फिक्स सम, फिक्स सम में समझ में आ गया होगा आपको, 35% फिक्स करना है, 35% फिक्स पहले दो मंथ में या, या फिर मंथली होगा तो जितना पिछले मंथ का है उतना 100% पे करना। Then the registered person is free to avail either of the two payment method above in any of the two month of the quarter. तो आप क्या कर सकते हो, कोई भी क्वार्टर में, क्वार्टर में आपको जो मेथड से चलना है, कभी आप फिक्स सम से भी चल सकते हो, कभी आप आईटीसी वाले मेथड से भी चल सकते हो, that depends completely upon you, ये पूरा आपके ऊपर depend. Then it is clarified that in case the balance in electronic cash ledger or electronic credit ledgers is adequate for the tax due in the first month of the quarter or where the nil tax liability, the registered person may not deposit the amount for the said month. अब कोई मंथ में ऐसा हो सकता है आपका कि आपका लाइबिलिटी ना है, output tax liability self assessment method से जा रहा है, ओके, और आपकी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी 100 रुपए है और आपका जीएसटीआर थ्री बी में, टू बी में क्रेडिट दिख रहा है 150 रुपए, है ना, लाइबिलिटी है 100 रुपए, क्रेडिट है 150 रुपए, तो आपकी एक्चुअल लाइबिलिटी जीरो आई, तो आप कुछ पे मत करो, उस मंथ में कुछ भी करने की जरूरत नहीं। Similarly for a second month of the quarter, in case the balance in electronic cash ledger or electronic credit ledger is adequate to cumulative tax due for the first and second month of the quarter where nil tax liability is there, the registered person may not deposit any amount. आपको कोई डिपॉजिट करने की अमाउंट नहीं, जरूरत नहीं। अगर आप एस्टिमेट कर रहे हो कि हमारे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में इनफ अमाउंट है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में, या फिर कैश लेजर कहीं पे भी है, तो फिर आपको पे कर, जैसे आपने फिक्स सम मेथड भी लिया, 35% आ रहा है आपका 50 रुपए और कैश लेजर में ऑलरेडी 100 रुपए पड़ा हुआ, तो कुछ भरने की जरूरत नहीं है।
Any claim of refund in respect of amount deposited in first two month of the quarter for the payment of tax shall be permitted only after after the return of GSTR 3B for the said quarter has been furnished. <laughs> मतलब क्या, देखो अब जनवरी मंथ में आपने थर्टी हंड्रेड रुपीज भरना था आपको, थर्टी फाइव परसेंट जनवरी मंथ में भरा, थर्टी फाइव परसेंट जनवरी, अ, फेब्रुवरी मंथ में, फेब्रुवरी मंथ का भर दिया आपने, राइट, मतलब सत्तर रुपए भर दिया। अब आप क्या, वो, वो था, वो पैसा कहाँ गया, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। अब आप क्या करेंगे, अब आप होशियारी कर रहे हो कि पच्चीस मार्च को आपने फिर से थर्टी फाइव रुपी भर दिया, मतलब सत्तर रुपए भर दिया। अब आप क्या करेंगे, रिफंड क्लेम करेंगे, रिफंड क्लेम करेंगे। ऐसा होगा क्या? नहीं। तो उन्होंने क्या बोला कि आप तब तक, आप बोलेंगे कि देखो मेरे कैश लेजर में तो सत्तर रुपए पड़ा है, मुझे रिफंड दे दो। तो गवर्नमेंट ने बोला जब तक आप वो क्वार्टर का जीएसटीआर थ्री बी नहीं भरेंगे, जीएसटीआर थ्री बी वो क्वार्टर का नहीं भरेंगे, तब तक आप रिफंड क्लेम नहीं करेंगे। अरे बराबर, मतलब जनवरी के आपने जो एडवांस में थर्टी फाइव परसेंट भरे, फरवरी के जो थर्टी फाइव परसेंट भरे, उसका आप रिफंड क्लेम नहीं कर सकते जब तक वो पूरे क्वार्टर का आप जीएसटीआर थ्री बी ना भरो। अरे समझे? अब पढ़ो एक बार। और वो जो आपने सत्तर रुपए डिपॉजिट किए कोई और पर्पज के लिए भी आप यूज नहीं कर सकेंगे। देखो वहां पे लिखा है further this deposit can not be used by the taxpayer for any other purpose till the date of filing return of that particular quarter. वो भी आप यूज नहीं कर सकते। तो आप बोलेंगे कि मैं दूसरे कोई पर्पज के लिए यूज करता हूं, ऐसा नहीं हो। Then quarterly filing of GSTR three B, ये भी ऑलरेडी बता दिया आपको। कब तक भरना है आपको, बाईस तारीख या चौबीस तारीख of the month succeeding of such a quarter, मतलब जनवरी फरवरी मार्च। तो जनवरी का पेमेंट हमने पच्चीस फरवरी तक किया, फरवरी का पच्चीस मार्च तक, और अब जब क्वार्टर खत्म हो गया मार्च का, तो उसका पेमेंट कब तक करना है, बाईस या चौबीस अप्रैल तक करना है। अरे बराबर, वही वहां पे लिखा। Okay, then next applicability of interest, applicability of interest अभी क्या है ये भी मैं समझा देता हूं, एग्जाम्पल से डायरेक्ट समझते हैं अपन तो आपके समझ में आएंगे। देखो सिंपल एकदम, एप्लीकेबिलिटी ऑफ इंटरेस्ट क्या है देखो। अब लेट्स टेक एन एग्जाम्पल पहले कि आपका लास्ट क्वार्टर का जो कैश लेजर से पेमेंट आ रहा था वो था हंड्रेड रुपीज। ओके, तो मैंने आपको बोला लास्ट क्वार्टर मान के चलो ये है अक्टूबर टू दिसंबर।
अब आपको जनवरी में पेमेंट करना है, आपको मालूम है 35 रुपीस का, फेब में पेमेंट करना है 35, राइट। अब जब एक्चुअल पेमेंट निकाला गया क्वार्टर खत्म होने के बाद, तो लॉजिकली 35%, लेट्स से 35% आ रहा था 42 रुपीस ये, और ये आ रहा था 45 रुपीस एग्जाम्पल। तो सवाल ये था कि क्या हमने ये कम भरा, 42 का हमने 35 रुपए भरा या 45 का हमने 35 रुपए भरा, तो क्या इस अमाउंट पे हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा गवर्नमेंट को? क्या इस अमाउंट पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा? द आंसर इज नो, क्योंकि उन्होंने ही हमको बोला है कि आप लास्ट क्वार्टर के बेसिस पे ये 35% का पेमेंट करो, तो अब वो हमें इंटरेस्ट नहीं मांग सकते। तो वही वहां पे बोला है, देखो समझ लो अब, a registered person who has opted for the scheme had paid the total amount of 100 rupees in cash as a tax liability of the previous quarter, that is say October to December. Previous quarter में 100 रुपए का पेमेंट हुआ था। He opts to pay the tax under fixed sum method. उसने fixed sum method में डिसाइड किया भरने का। He for therefore pays 35 rupees on 25 February और 25 मार्च को भी 35 रुपीज पे किया, है ना, जनवरी का 25 फरवरी को और फरवरी का 25 मार्च को 35-35 रुपए पे किया for discharging the tax liability of the first 2 months of the quarter, that is January and February. In his return for the quarter, जब क्वार्टर खत्म हुआ तब पता चला, it is found that based on outward and inward supply, जब हमने इनवर्ड आउटवर्ड सप्लाई का कैलकुलेशन किया तब पता चला कि जनवरी का एक्चुअल पेमेंट आ रहा था 40 रुपए, जबकि हमने किया 35 रुपए, और फरवरी का आ रहा था 42 रुपए। तो क्या अब जब एक्चुअल है ना इनवर्ड आउटवर्ड सप्लाई जब कैलकुलेट किया तो इतना पेमेंट आ रहा था, कितना, 40 और 42, लेकिन किया तो पेमेंट 35 35 ही, तो क्या इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा? तो देखो, no interest would be payable for the lesser amount, that is on 5 and 7 rupees discharge in these 2 months, provided that he discharged the, his entire liability of the quarter in GSTR 3B of the quarter of the due. मतलब क्या, उसको वो इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं, प्रोवाइडेड, प्रोवाइडेड गाइस मार्च, मतलब मार्च महीने का जो जीएसटीआर 3B उसको भरना है, कब तक भरना है, 22 या 24 अप्रैल तक, वो उसने प्रॉपर भर दिया है, वो उसने प्रॉपर भर दिया, तो आपको ये जो 5 रुपए या 7 रुपए का जो शॉर्ट आपने पे किया अमाउंट, उसके ऊपर इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं। गाइस ये मत समझना ये अमाउंट बहुत छोटा है, हो सकता है करोड़ों में जाए, 5 करोड़ या 7 करोड़, तो भी आपको इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं। अरे समझे आप, आपको इंटरेस्ट पे करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये आपने ही बोला फिक्स सम मेथड से चलो, लास्ट क्वार्टर का कैश लेजर के बैलेंस के बेसिस पे आप पे।
तो आपको ये पे करने की जरूरत नहीं। प्रोवाइडेड, अगेन प्रोवाइडेड ध्यान देना कि discharges entire tax liability of the quarter, उसने क्वार्टर की लायबिलिटी जीएसटीआर थ्री बी में भर दिया। मार्च में, मार्च महीना जब खत्म हुआ तो जनवरी फरवरी मार्च का रिटर्न उसने 22 या 24 अप्रैल तक भर दिया। दूसरा एग्जाम्पल, अब ये नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो क्या है। A registered person who has opted the scheme, he had paid the total amount of 100 in cash as a tax liability for the previous quarter, October to December. He opts to pay the tax under fixed sum method. Again, fixed sum method से पे किया. And he therefore paid 35 rupees on 25 February and 25 March for discharging the liability of the 2 months, January and February. Same, same. अब देखो क्या हुआ. In his return for the quarter, it is found that the liability for the quarter net available credit was 125, but he files the return on 30th April. उसने फाइल कब करना चाहिए था गाइस? देखो 22 या 24 अप्रैल तक उसने फाइल कर देना चाहिए था, बट उसने फाइल कब किया? 30 अप्रैल को फाइल किया, है ना। आपके दिमाग में क्वेश्चन आया था, 30 अप्रैल को फाइल किया। In his, in his return, in his return for the quarter, it is found that the total tax liability of the uh, net available credit was 125, but the same is filed on 30th April. The interest would be applicable at uh, on rupees 55. 55 पे इंटरेस्ट लगेगा। कैसे? तो देखो उसका टोटल लायबिलिटी है 125, वो 125 में से 35, 35 उसने पे कर दिया, मतलब बैलेंस कितना बचा? 55। देखो 125 माइनस 70, तो अब कहां से कहां तक इंटरेस्ट लगेगा? For the period between due date of quarterly three B, मतलब ये 22 या 24 से लेके तो 30 अप्रैल तक इंटरेस्ट लगे। अरे बराबर मान के चलो 22 ड्यू डेट है तो 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, मतलब 8 दिन का इंटरेस्ट लगेगा। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे गाइस? 70 रुपीज पे 18% इंटू 8 डिवाइडेड बाय 365, ऐसा इंटरेस्ट कैलकुलेट। अरे समझे? Okay. For the registered person making the payment of tax opting self assessment method, interest amount would be applicable as per the provision of section 50। ये तो सिंपल है। अगर आप, हाँ ये तो दो हो गए एग्जांपल फिक्स सम मेथड के, फिक्स सम मेथड, ये भी फिक्स सम मेथड का, दोनों में क्या डिफरेंस है? यहां पे हमने ऐसा अज्यूम किया, इस एग्जांपल में ऐसा अज्यूम किया कि उसने जो पेमेंट किया क्वार्टर खत्म होने के बाद वो बराबर 22 या 24 तारीख को पेमेंट कर दिया, जीएसटीआर थ्री बी भर दिया। लेकिन यहां ऐसा अज्यूम किया कि उसने 22 24 को थ्री बी नहीं भरा, उसने कब भरा थ्री बी? उसने भरा थ्री बी 30 अप्रैल को, इसलिए उसको वो उतने दिन का ड्यू डेट ऑफ थ्री बी से लेके तो जब उसने फाइल किया तब तक का ब्याज।
अरे बराबर। और सेल्फ असेसमेंट मेथड में तो सिंपल है कि आपके output tax liability minus ITC जो बचा हुआ अमाउंट है उस पर आपको इंटरेस्ट सेक्शन 50 नॉर्मल सेक्शन के हिसाब से, मतलब आपकी जो ड्यू डेट है वो ड्यू डेट के हिसाब से आपको देना पड़ेगा। अरे बराबर। जैसे एग्जांपल लेके मैं बताता हूं आपको, देखो आप फिक्स सम मेथड से नहीं चल रहे, सेल्फ असेसमेंट मेथड से चल रहे, सेल्फ असेसमेंट मेथड, ओके। अब सेल्फ असेसमेंट मेथड में आपका कौन सा क्वार्टर है, जनवरी टू मार्च। अरे बराबर। तो मान के जनवरी का पेमेंट आपको कब करना है, जनवरी, फरवरी, मार्च। फिर डेट तो सेम है, जनवरी का 25 फरवरी तक पेमेंट करना है, फरवरी का 25 मार्च तक करना और मार्च का 22 या 24 अप्रैल। तो जनवरी की आपकी आउटपुट टैक्स आया आपका 200 रुपए और आपका इनपुट टैक्स है आईटीसी, लेट से आईटीसी आपका 50 रुपए, तो पेएबल आया आपका 150 रुपये, 150 रुपीज का पेएबल। तो ये 150 अब आपको कब तक भरना चाहिए था, ये जनवरी मंथ का 25 फेब तक, आपने भरा लेट से 28 फेब को, तो यहां आपको इंटरेस्ट लगेगा कितना, 150 rupees into 18% into 3 divided by 365, 3 days का इंटरेस्ट। अरे बराबर। पेमेंट ड्यू डेट तो सेम है दोनों मेथड में, चाहे वो फिक्स सम मेथड में जाओ या फिर self assessment. Interest payable paid through GSTR 3B, जो इंटरेस्ट रहेगा वो जीएसटीआर 3B के थ्रू पे करना। And last point, applicability of late fee. Late fee is applicable for delay in furnishing the return or details of outward supply as per the provision of CGST Act. As per the scheme, the requirement to furnish the return under the proviso of section 1 of section 39, subsection 1 of section 39 of the CGST Act is quarterly. Accordingly, late fee would be applicable for delay in furnishing the return on quarterly basis. Details of outward supply. It is clarified that no late fee applicable for the delay in payment of the tax in first 2 months of the quarter, क्योंकि first 2 months में रिटर्न भरना ही नहीं है, क्यूआरएमपी में फर्स्ट 2 मंथ्स में रिटर्न भरना ही नहीं है, ये तो सिर्फ पेमेंट करना है। तो रिटर्न तो जीएसटीआर 3B या जीएसटीआर 1 क्वार्टर खत्म होने के बाद जाए, तो क्वार्टर खत्म होने के बाद जो डेट्स है हमारी, जैसे जीएसटीआर 1 की थर्टींथ है और जीएसटीआर 3B की 22 या 24 है, उसके बाद अगर रिटर्न जाता है तो लेट फी रहेगी। बट जनवरी और फरवरी ये दोनों मंथ में तो रिटर्न भरना ही नहीं है। पीएमटी 06 है तो चलान है जो 25 जनवरी की 25 फेब को भरना है, फरवरी की 25 मार्च को भरना है, तो उसके ऊपर कोई लेट फी नहीं लगी, उसके ऊपर तो सिर्फ इंटरेस्ट लगे। अरे समझ में आया? आप एक बार वापस गो थ्रू कीजिए ये स्कीम को, बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, आपको सबको समझ में आ जाए। ओके, चलो, thank you, thank you so much.